नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जो नई परीक्षा वाणी है उसके समसामयिकी के नोट्स यहाँ पे कवर करेंगे। बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स मैंने यहाँ पर बनाए हैं और केवल सेलेक्टेड क्वेश्चंस को लिया है, क्योंकि Ukpsc करंट अफेयर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है और उत्तराखंड करंट अफेयर और साथ में परीक्षा वाणी के जो करंट अफेयर हैं, कई सारे जो पुराने क्वेश्चंस भी हैं आपके करंट अफेयर के 2020 के, 21 के, उनसे भी आपके क्वेश्चन बनते हैं, तो उन सबका एक क्विक रिवीजन आपका यहाँ पर हो जाएगा। उत्तराखंड करंट अफेयर के लिए ऑलरेडी हम विंसर को कवर कर चुके हैं, उसके करंट अफेयर्स के नोट्स हम देख चुके हैं, जिसमें आपको सारी चीजें वहां पर मिल चुकी हैं। यहां पर आपको कुछ नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और जो प्रीवियस ईयर के आपके करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं वो भी आपके कवर हो जाएंगे एग्जाम से पहले, क्योंकि परीक्षा वाणी और करंट अफेयर ये दोनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं और ये नोट्स उसी किताब से हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारा, नंदा देवी वीरता पुरस्कार 2022 से कितनी महिलाओं को सम्मानित किया गया? तो नंदा देवी वीरता सम्मान 2022 1 नवंबर 2022 को ये प्रदान किए गए और 2022 का सम्मान 15 महिलाओं को दिया गया। ठीक है, बिल्कुल to the points, current affair one liner के फॉर्मेट में है, आपको बस इनको एक बार इन पर आपको नजर करनी है, इनको रिवाइज करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, फूलों की घाटी को शीतकाल के लिए कब बंद किया गया था? हो सकता है डेट पूछ ले, डेट पूछेगा बहुत कम चांस है, फिर भी आपको याद करना है, क्या पता पूछ ले। फूलों की घाटी को शीतकाल के लिए 31 अक्टूबर को बंद किया गया 2022 में। ठीक है, इस बार फूलों की घाटी में लगभग 20,000 के करीब पर्यटक आए थे। जैसे हमने बात करी थी ना विंसर में, चार धाम में कितने आए थे, लगभग 45,000 के करीब आए थे। फूलों की घाटी में 20,000 के करीब आए थे, 20,800 के करीब आए थे, 200 के करीब इसमें विदेशी थे। तो फूलों की घाटी को अक्टूबर में बंद किया गया 31 तारीख को। केदारनाथ और यमुनोत्री के कपाट 27 अक्टूबर को बंद किए गए, गंगोत्री के कपाट 26 अक्टूबर को और बद्रीनाथ धाम के कपाट 19 नवंबर को बंद किए गए। तो इनको आपने याद करना है। ठीक है, खोले कब कब गए थे? तो गंगोत्री और यमुनोत्री इनके साथ में खोले गए थे। गंगोत्री और यमुनोत्री के कपाट 3 मई को खोले गए थे, केदारनाथ के कपाट 6 मई को और जो बद्रीनाथ धाम है इनके कपाट 8 मई को खोले गए थे। ठीक है, पीएम द्वारा 3430 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास किया गया। तो काफी इंपॉर्टेंट ये घटनाक्रम रहा 2022 का अक्टूबर का ये करंट अफेयर है। प्रधानमंत्री उत्तराखंड के दौरे पे आए थे, वो केदारनाथ धाम गए छठी बार, वो प्रधानमंत्री बनने के बाद केदारनाथ में गए। यहां पर इन्होंने कुछ परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इनसे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, इसीलिए मैंने इसको यहां पर दोबारा से लिया है। जो ये केदारनाथ गए थे, कब गए थे? 21 अक्टूबर 2022। ठीक है, पीएम बनने के बाद छठी बार गए। इन्होंने गौरीकुंड केदारनाथ रोपवे इसका शिलान्यास किया। ठीक है, जो गौरीकुंड केदारनाथ रोपवे है इसको यहां पर बनाया जाएगा। इसमें लागत लगभग बारह करोड़ रुपए की है। लंबाई इसकी आपसे पूछी जा सकती है, इन दोनों रोपवे आपको याद करने हैं। इसकी लंबाई है 9.7 किलोमीटर। इसके अलावा प्रधानमंत्री बद्रीनाथ धाम में भी गए और वहां पर उन्होंने गोविंद घाट हेमकुंड साहिब रोपवे का शिलान्यास किया। इसकी लंबाई 12.4 किलोमीटर है। इन दोनों को आपने याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन सकता है। लागत बहुत कम चांसेस हैं। ओवरऑल आंकड़ा याद कर लीजिए 3430, इतनी परियोजनाओं का उन्होंने शिलान्यास किया, इतने करोड़ रुपए का। ठीक है, चलिए इसके अलावा दो बॉर्डर की सड़कों की परियोजनाओं का भी शिलान्यास किया गया, जिसके तहत एन एच सेवन इसको बढ़ाया जाएगा, ठीक है, माणा तक इसको लाया जाएगा, माणा दर्रे तक। और इसके अलावा एन एच एक सौ सात बी इसको भी बढ़ाया जाएगा, जोशीमठ से मलारी तक इस सड़क को ले जाया जाएगा। ठीक है, एक नई सड़क बनेगी और इसे N H one zero seven B बोला जाएगा। तो इन दोनों के निर्माण के लिए भी लगभग 1000 करोड़ की परियोजना का उन्होंने शिलान्यास किया। ठीक है, जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी। जमरानी बांध परियोजना काफी पुरानी परियोजना है ये। योजना आयोग ने इसे 1975 में मंजूरी दी थी। क्वेश्चन बनता है, जैसे टिहरी बांध को लेकर पूछता है योजना आयोग ने मंजूरी कब दी, आप बताते हैं 1972। उसी प्रकार जमरानी बांध परियोजना, इसे मंजूरी तो 1975 में मिल गई थी, लेकिन अब इसको निर्माण को फाइनल मंजूरी यहां पर मिल चुकी है। ठीक है, 18 अक्टूबर 2022 को इसको मंजूरी मिली निर्माण की। गौला नदी पर यह परियोजना बनेगी और लगभग 2600 करोड़ के रुपए से, लगभग 2500 करोड़ रुपए से यह परियोजना का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, इसको आपने याद करना है। इसे पूरा करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो जमरानी बांध को पूरा करने का लक्ष्य 2027 तक रखा गया है। तो इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, इसके तहत 150 मीटर का, लगभग 150.6 मीटर का एक बांध यहां पर बनाया जाएगा। ठीक है, डॉक्टर संपूर्णानंद दूरबीन कहां स्थापित है? तो डॉक्टर संपूर्णानंद दूरबीन ये आपके एरीज परिसर में, जो आपका आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान है, ये आपके नैनीताल में है। इसी एरीज के परिसर में एक दूरबीन है, डॉक्टर संपूर्णानंद दूरबीन। इंपॉर्टेंट इसलिए है, 17 अक्टूबर 2022 को इस दूरबीन ने अपनी स्थापना के 50 वर्ष पूरे कर लिए। तो क्वेश्चन बन जाएगा, ये फेमस दूरबीन कहां स्थापित है? ये आपके एरीज के परिसर में स्थापित है। ठीक है, उत्तराखंड लॉजिस्टिक नीति को राज्य कैबिनेट ने मंजूरी कब दी? तो लॉजिस्टिक नीति आई है उत्तराखंड में और इसको मंजूरी दी गई 12 अक्टूबर 2022 को। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसको लेकर के एक रिपोर्ट भी जारी हुई जिसमें उत्तराखंड को रैंक मिला था। ठीक है, तो उत्तराखंड लॉजिस्टिक नीति कब लागू की गई या कब इसे मंजूरी दी गई कैबिनेट के द्वारा? 12 अक्टूबर 2022। ठीक है, तेरह अक्टूबर को अगले ही दिन एक रिपोर्ट आती है, उसमें उत्तराखंड को अचीवर्स श्रेणी में रखा गया है। क्वेश्चन बनेगा, logistic is across different state, इस रिपोर्ट में उत्तराखंड को किस श्रेणी में रखा है? तो उत्तराखंड को अचीवर्स श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य के लगभग कितने गांवों में अभी राजस्व पुलिस व्यवस्था है? राजस्व पुलिस व्यवस्था 1874 से लागू है उत्तराखंड में, हेनरी रैमजे के काल से। ठीक है, और हाल ही में इसे हटाने की जो मांग थी वो बढ़ी और सरकार ने भी इसकी तरफ पहल करी कि धीरे-धीरे इनको हटाया जाएगा, इस व्यवस्था को हटाया जाएगा। राजस्व पुलिस व्यवस्था वर्तमान में अभी लगभग साढ़े सात हजार गांवों में लागू है। ठीक है, डोकरानी ग्लेशियर कहां स्थित है? डोकरानी ग्लेशियर इंपॉर्टेंट, ये आपके उत्तर काशी में है। डोकरानी ग्लेशियर के ही निकट में है आपका द्रौपदी का डांडा, और यहीं पर जो पर्वतारोही थे निम से जुड़े हुए, जिनमें सविता कंसवाल भी शामिल थी, यहां पर हिमस्खलन हुआ और सविता कंसवाल समेत कई सारे लोगों की, लगभग उनतीस लोगों की यहां पर निधन हो गया था। तो कहां हुआ था? डोकरानी ग्लेशियर के नजदीक जो द्रौपदी का डांडा है। इनको आपको याद करना है, इनकी लोकेशन कहां है? उत्तरकाशी में इनकी लोकेशन है। ठीक है, पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज के द्वारा हिमालय दर्शन हेली सेवा का शुभारंभ कब किया गया? तो हिमालय दर्शन हेली सेवा, इसका शुभारंभ सतपाल महाराज ने किया, राज्य के पर्यटन मंत्री हैं, 2 अक्टूबर 2022 को। ठीक है, ये जो सेवा है आपके मसूरी में जो हेलीपैड है वहां से शुरू की गई है। देश के दूसरे सीडीएस अनिल चौहान मूल रूप से किस जनपद के हैं? तो अनिल चौहान ये आपके पौड़ी के हैं और जो पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत वो भी आपके पौड़ी के थे। ठीक है, बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड किसे दिया गया? तो 27 सितंबर 2022 को विश्व पर्यटन दिवस था। ठीक है, 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है और उत्तराखंड को बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड में यहां पर पुरस्कार मिला। यह पुरस्कार उत्तराखंड को भारत के वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति के हाथों प्रदान किया गया। कौन है वाइस प्रेसिडेंट? जगदीप धनखड़। ठीक है, उत्तराखंड विधानसभा में राज्य गठन से लेकर 2022 तक हुई भर्तियों की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया था? तो 2000 से लेकर के 2022 तक जितनी भी भर्तियां विधानसभा में हुई उनकी जांच करी गई और इस जांच के लिए कमेटी बनाई गई जिसकी अध्यक्षता डी के कोटिया थे। इनका नाम भी आपने याद करना है, ये पूर्व आईएएस ऑफिसर थे। ठीक है, प्रदेश में किन स्थानों में जल्द दो सैनिक स्कूल खोले जाएंगे? तो दो सैनिक स्कूल उत्तराखंड में खोले जाएंगे। अभी एक ही सैनिक स्कूल है उत्तराखंड में, वो है घोड़ाखाल नैनीताल। ठीक है, दो और खोले जाएंगे, एक रुद्रपुर में और एक देहरादून में। ठीक है, उत्तराखंड गौरव पुरस्कार 2022, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने इसको दोबारा से यहां पर लिया। उत्तराखंड गौरव पुरस्कार 2022 की बात करते हैं। 2022 के लिए प्रसून जोशी, अजीत डोभाल, जनरल विपिन रावत, गिरीश चंद्र तिवारी, वीरेंद्र डंगवाल, इनको 2022 के लिए दिया गया। और 2021 के लिए N D Tiwari, Anil Prakash Joshi, Ruskin Bond, Bachendri Pal, Narendra Singh Negi, इनको दिया गया। तो आपको 10 के 10 नाम याद करने हैं, ये 2021 के 2022 के। उत्तराखंड गौरव पुरस्कार राज्य स्थापना दिवस पर दिए जाते हैं, 2021 से इसकी शुरुआत की गई है। ठीक है, प्लास्टिक से डीजल बनाने का दूसरा संयंत्र कहां स्थापित किया गया है? तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको परीक्षा वाणी Current Affairs में मिलते हैं, जो आपके ना केवल इस एग्जाम के लिए, आने वाले कई सारे एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। प्लास्टिक से डीजल बनाने का दूसरा संयंत्र की बात हो रही है, ये आपके नैनीताल के भीमताल में खोला गया है, इसको आपने याद करना है। पहला संयंत्र देहरादून में खोला गया था 2019 में। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना कब शुरू की गई? तो इन योजना की आपको डेट भी याद करनी है, 4 नवंबर 2022 को इस योजना को शुरू किया गया। किससे ये योजना संबंधित है? स्वयं सहायता समूह से ये योजना संबंधित है। 2025 तक स्वयं सहायता समूह से जो 1,25,000 के करीब महिलाएं जुड़ी हैं, उनको लखपति बनाने का लक्ष्य इस योजना के तहत रखा गया है। ठीक है, शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार 2022 से कितने शिक्षकों को सम्मानित किया गया? तो देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे कार्य करने के लिए शिक्षकों को शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार दिया जाता है। इस अवार्ड की शुरुआत 2009 में हुई थी। 2022 में 39 शिक्षकों को यह अवार्ड दिया गया। ठीक है, इसमें कुछ को 2018 के लिए और 2021 के लिए ये अवार्ड इनको दिए गए। 2018 के लिए 19 लोगों को, 2021 के लिए 20 लोगों को ये अवार्ड दिया गया। टोटल कितने हो गए? 39 लोगों को ये प्रदान किया गया। ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान से सम्मानित किए गए। तो राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान इससे पूरे देश में ये दिया जाता है और इस साल 2022 में 46 टीचरों को ये अवार्ड दिया गया। उत्तराखंड के इन 46 में दो टीचर शामिल थे, एक थे प्रदीप नेगी और एक थे कौस्तुभ चंद जोशी। ठीक है, सीएम उदयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो एक और नई योजना, इसका आरंभ किया गया 29 अगस्त 2022 को। खिलाड़ियों से संबंधित है, आप जानते हैं 29 अगस्त को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो यहां से आप इसे याद कर सकते हैं। इस योजना के तहत जो 18 से 14 वर्ष के आयु के खिलाड़ी हैं उनको 1500 रुपए की जो खेल छात्रवृत्ति है वो यहां पर दी जाएगी हर महीने। ठीक है, गंगोत्री यमुनोत्री रेल परियोजना के लिए किस देश की कंपनी ने रेलवे को फाइनल डीपीआर रिपोर्ट भेजी है? देखिए, गंगोत्री और यमुनोत्री को रेल मार्ग से जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है और इसके लिए कई बार सर्वेक्षण भी करवाया गया। फाइनल जो रिपोर्ट तैयार करके भेजी है इस परियोजना को बनाने के लिए तुर्की की एक कंपनी है जिसका नाम है यूके सेल। तो यूके सेल ने अपनी फाइनल रिपोर्ट रेलवे को भेजी है। रेलवे अगर उसे मंजूरी कर देता है तो ये जो पूरी परियोजना है किसको मिल जाएगी? तुर्की की कंपनी यूके सेल को मिल जाएगी। इसके तहत क्या होगा, हमने बात करी, जैसे नाम में है गंगोत्री और यमुनोत्री को जोड़ा जाएगा। ये मार्ग लगभग 121.76 किलोमीटर का आपका मार्ग है, ठीक है। सीनियर राष्ट्रीय कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया गया था? तो देखिए, जो सीनियर कैनो या काइकिंग जो इसको बोला जाता है, क्वेश्चन भी बन सकता है आपसे कि राष्ट्रीय काइकिंग चैंपियनशिप कहां आयोजित हुई? तो ये आपके उधम सिंह नगर में हुई। उधम सिंह नगर में जो आपका बौर जलाशय है, इसमें 33वीं सीनियर राष्ट्रीय कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप का आयोजन किया गया अगस्त 2022 में। राज्य स्त्री शक्ति तीलू रौतेली पुरस्कार से सम्मानित कुल महिलाएं कितनी हैं? तो तीलू रौतेली पुरस्कार 2022 का 12 महिलाओं को दिया गया था, ठीक है। एसडीजी रेटिंग में पहले नंबर पर कौन सा जनपद है? तो देखिए, जो एसडीजी रेटिंग है, सतत विकास लक्ष्य, इसमें उत्तराखंड ने जो जारी करी है, राज्य सरकार ने इस इंडेक्स को जारी किया है और इस इंडेक्स में पहले नंबर पे नैनीताल है और अंतिम नंबर पे उधम सिंह नगर है। तो इसको आपने याद करना है। अगस्त 2022 को राज्य सरकार ने यह इंडेक्स जारी किया था। पहले पे कौन है? नैनीताल। अंतिम पे कौन है? उधम सिंह नगर, ठीक है। देश का पहला हिमालयन स्पाइस गार्डन, जिसे हम कहते हैं मसाला उद्यान, तो देश का पहला मसाला उद्यान कहां स्थापित किया जाएगा? देश का पहला मसाला उद्यान आपके रानीखेत अल्मोड़ा में स्थापित किया गया है। इसे आपने याद करना है, ठीक है। ये देश का पहला मसाला उद्यान है। ट्रैक ऑफ द ईयर घोषित किए गए, तो दो ट्रैकों को 2022 का ट्रैक ऑफ द ईयर घोषित किया गया। एक है आपका पिंडारी ग्लेशियर जो बागेश्वर में है, एक है बागची ग्लेशियर आपका बुग्याल जो आपके चमोली में है, ठीक है। इनको अलग-अलग समय के लिए घोषित किया गया है, जैसे 1 अक्टूबर 2022 से 15 नवंबर 2022 तक track of the year Pindari glacier को घोषित किया गया। उसके बाद बागची बुग्याल 1 दिसंबर 2022 से 15 जनवरी 2023 के लिए बागची बुग्याल को घोषित किया गया। तो दोनों याद करने हैं। कुछ जो ऐसे प्लेसेस होते हैं जिनको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जुड़ जाते हैं, उनके आपसे कई बार सिर्फ लोकेशन पूछ लेता है, क्वेश्चन बना देगा बागची बुग्याल कहाँ है, आप बताएं चमोली में है, ठीक है।
कितने जिलों में एक संस्कृत ग्राम बनाने का निर्णय लिया गया है? तो राज्य सरकार ने निर्णय लिया है, अगस्त 2022 को इसकी सूचना जारी करी कि राज्य के प्रत्येक जिले में एक एक संस्कृत ग्राम बनाए जाएंगे। तो इसको आपने ध्यान रखना है, कितने जिलों में बनेंगे, हर जिले में एक एक संस्कृत ग्राम बनाने का फैसला सरकार ने लिया है। ठीक है, अब तक घोषित संस्कृत ग्रामों की बात करें तो एक है किमोठा और एक अल्मोड़ा का भंतौला, इनको संस्कृत ग्राम घोषित किया जा चुका है। ठीक है, beyond the mystery well temple tales of Uttarakhand, तो ये जो किताब है beyond the mystery well temple tales of Uttarakhand, इस किताब के लेखक हैं आराधना जौहरी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इस किताब का विमोचन किया था। काफी इंपॉर्टेंट किताब है। राज्य के 800 से ज्यादा मंदिरों का विवरण इस किताब में दिया गया है। तो कौन है इसके लेखक? आराधना जौहरी इसकी लेखक हैं। ठीक है, पहली ड्रोन उत्पादक इकाई कहां स्थापित की गई है? तो राज्य की पहली ड्रोन उत्पादक इकाई ये आपके रुड़की में बनाई गई है। ठीक है, जुलाई 2022 में, 8 जुलाई 2022 में इसे स्थापित किया गया था। स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में उत्तराखंड को किस श्रेणी में रखा गया? फिर से श्रेणी आ गई, जैसे हमने ऊपर बात करी थी ना, लॉजिस्टिक वाली में अचीवर्स श्रेणी में था। जो स्टार्टअप रैंकिंग है इसमें उत्तराखंड को लीडर्स श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, 2018 में उत्तराखंड को उभरता हुआ श्रेणी में रखा गया था। 2019 में उत्तराखंड को आकांक्षी जिले के, आकांक्षी राज्य के रूप में उस श्रेणी में रखा गया और 2022 में जो 21 की रेटिंग आई है इसमें उत्तराखंड को लीडर्स श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना कब शुरू की गई थी? काफी इंपॉर्टेंट ये योजना है मुख्यमंत्री घसियारी योजना। इसकी शुरुआत 30 अक्टूबर 2021 को होती है। ठीक है, शुरुआत में ये केवल चार पहाड़ी जिले जो थे आपके पौड़ी, रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा और चंपावत, इनमें शुरू करी गई। 2022 में, जून 2022 में जो बाकी के सात पर्वतीय जिले हैं आपके, जिसमें उधम सिंह नगर और हरिद्वार को छोड़ दीजिए, बाकी के जो सात हैं तो टोटल कितने हो गए? 11। तो सभी 11 जो जिले हैं उनमें अब इस योजना को लागू कर दिया गया। शुरुआत में केवल चार थे, 2022 में जून में इन सात को भी शामिल कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा पहले फ्रूट ग्रीन एटीएम कहां स्थापित किया जाएगा? तो देखिए जो पहला फ्रूट ग्रीन एटीएम होगा राज्य का, इसे देहरादून की यहां पर स्थापित किया जाएगा, नेहरू कॉलोनी के अंदर। इसे भी आपने याद करना है। देखिए जो विश्व खाद्य सुरक्षा योजना है, इस योजना के तहत केंद्र सरकार उत्तराखंड में 60 फूड ग्रेन एटीएम खोलेगी, जिसमें से पहला कौन होगा? देहरादून का नेहरू कॉलोनी में इसे खोला जाएगा। ठीक है, नित्यानंद हिमालयी शोध केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? तो नित्यानंद हिमालयी शोध केंद्र ये आपके देहरादून में जो दून विश्वविद्यालय है उसके परिसर में खोला गया है, ठीक है। देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया है? तो देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप ये नैनीताल में स्थापित किया गया है, इसे आपने याद करना है, ठीक है। 2017 से ये बन रहा था, 2022 में जाकर ये बना है। इस टेलीस्कोप को बनाने के लिए पांच देशों ने सहयोग किया है, जिसमें आपका भारत, बेल्जियम, कनाडा, पोलैंड और उज्बेकिस्तान शामिल है। एरिज के परिसर में यह स्थापित है। समान नागरिक संहिता ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया गया। तो देखिए उत्तराखंड में यूसीसी के लिए एक कमेटी बनाई गई थी जिसने इसका ड्राफ्ट तैयार करना था और इसका गठन 27 मई 2022 को किया गया। इसके अध्यक्ष हैं रंजना प्रकाश देसाई और इसमें अन्य चार सदस्य हैं प्रमोद कोहली, शत्रुघ्न सिंह, मन्नू गौर और सुरेखा डंगवाल। तो टोटल पांच सदस्य इस समिति में है यूसीसी से रिलेटेड, जो यूसीसी का ड्राफ्ट बनाएंगी। अध्यक्ष और सदस्य आपको याद करने हैं, ठीक है। पक्षियों की सर्वाधिक प्रजाति उत्तराखंड में कौन सा स्थान है? तो पक्षियों की सर्वाधिक प्रजातियों में उत्तराखंड पहले नंबर पर है, प्रथम स्थान उत्तराखंड को मिला है। देखिए मई 2022 में देश के जो हिमालयी राज्य हैं, नॉर्थ ईस्ट का हो गया आपका, उत्तराखंड हो गया, हिमाचल हो गया, इनमें जो हिमालयी जाति के पक्षी थे, हिमालयी पक्षियों की यहां पर गणना करी गई कि कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं। तो उत्तराखंड में 171 हिमालयी पक्षियों की प्रजाति पाई जाती है और इस मामले में उत्तराखंड पहले नंबर पर है। सुरकंडा मंदिर रोपवे का शुभारंभ कब किया गया? ये मंदिर बहुत बार पेपर में आता है। सुरकंडा मंदिर कहाँ है? तो ये आपके टिहरी में है। सुरकंडा देवी मंदिर रोपवे का जो उद्घाटन किया गया ये 1 मई 2022 को किया गया। इसकी लंबाई लगभग 502 मीटर लंबा ये रोपवे है, ठीक है। टीएचडीसी किस राज्य में देश का सबसे बड़ा सौर पार्क बनाएगा? तो देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क कौन बनाएगी? टीएचडीसी बनाएगी, टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक है। और ये बनाएगी राजस्थान के अंदर, ठीक है। 10,000 मेगावाट का ये पार्क होगा। ई श्रम पोर्टल पंजीकरण के मामले में उत्तराखंड को देश में कौन सा स्थान मिला है? तो ई श्रम पोर्टल पंजीकरण में उत्तराखंड देश में तीसरे नंबर पर रहा है। किस घाटी से सैंधवकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो सिंधुकालीन के जो साक्ष्य हमें मिले हैं यमुना घाटी उत्तरकाशी से प्राप्त हुए हैं। यहां से हमें पत्थर से बना हुआ एक भैंसा मिला है और एक चतुर्भुज मानव की प्रतिमा मिली है। कहा जाता है कि ये जो प्रतिमा है सिंधु घाटी से संबंधित है। कहां से मिली है? यमुना घाटी उत्तरकाशी।
प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के विजेता कौन है? तो देखिए, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, इसकी घोषणा करी गई, दो व्यक्तियों को यह अवार्ड दिया गया। 2021 का जो प्रधानमंत्री अवार्ड था उसके लिए उत्तराखंड से अनुराग रमोला को चुना गया, 2022 के लिए शिवम रावत को चुना गया। 2021 के विजेता, 22 के विजेता दोनों याद करने हैं, ठीक है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार किसे दिया गया? तो देखिए, मार्च जनवरी 2022 में सरकार ने तीसरी बार राष्ट्रीय जल पुरस्कारों की घोषणा करी और इसमें श्रेष्ठ पंचायत का जो अवार्ड मिला वो मिला अल्मोड़ा के धसपड़ गांव पंचायत को, ठीक है। जो धसपड़ ग्राम पंचायत है इसे श्रेष्ठ पंचायत का पुरस्कार मिला। प्लास्टिक इंडस्ट्रियल पार्क का शिलान्यास कहाँ किया जाएगा? तो प्लास्टिक इंडस्ट्रियल पार्क ये आपके सितारगंज उधम सिंह नगर में बनाया जाएगा। एम्स के सैटेलाइट सेंटर किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तो एम्स का सैटेलाइट सेंटर ये बनाया जाएगा उधम सिंह नगर के खिच्छा में इसे बनाया जाएगा, ठीक है। जगजीवन राम राजकीय मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास कहां पर किया गया? तो जगजीवन राम राजकीय मेडिकल कॉलेज ये आपके पिथौरागढ़ के मोस्टामानू में खोला गया है, इसका शिलान्यास किया गया है। देश का पहला क्रोकोडाइल टेल विकसित किया गया है, तो देश का पहला क्रोकोडाइल टेल ये विकसित किया गया है खटीमा के अंदर उधम सिंह नगर में। राज्य का पहला ट्री हाउस कहां बनाया गया है? तो राज्य का पहला ट्री हाउस ये रामनगर में बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मौन पालन महोत्सव जिसे मधुमक्खी पालन महोत्सव कहते हैं, कहां आयोजन हुआ? तो अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव इसका आयोजन हल्द्वानी में किया गया। एशिया सोशल इनोवेशन अवार्ड 2021 से किसे प्रदान किया गया? तो जो एशिया सोशल इनोवेशन अवार्ड है यह अवार्ड मलेशिया की एक संस्था के द्वारा ये दिया गया डॉक्टर बृजमोहन शर्मा को। इनको आपने याद करना है, पूछा जा सकता है। देहरादून में जो स्पेसएक्स संस्था है उसमें ये सचिव हैं और इनको इनोवेशन अवार्ड 2021 मिला है एशिया सोशल का, ठीक है। राज्य के पहले एस्ट्रो विलेज के रूप में विकसित किया जा रहा है, तो किस गांव को राज्य का पहला एस्ट्रो विलेज बनाया जाएगा? यह है तालुका गांव नैनीताल में। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि राज्य का पहला एस्ट्रो विलेज कहां स्थापित होगा, किस जनपद में? तो नैनीताल में होगा, इसे आपने याद करना है, ठीक है। हिमालयन कल्चर सेंटर का निर्माण किया गया है, तो हिमालयन कल्चर सेंटर ये आपके देहरादून में बनाया गया है। आस्कोट अभयारण्य इको सेंसिटिव कब घोषित किया गया? जो आस्कोट अभयारण्य है 1986 में बना था, पिथौरागढ़ में ये आपके स्थित है और इसे 2 दिसंबर 2021 को आपका इको सेंसिटिव घोषित किया गया, ठीक है। ये पहला ऐसा क्षेत्र है, पहला ऐसा जोन है इको सेंसिटिव जहां पर एक भी गांव नहीं है। ये पहला है राज्य का, इसको भी याद करना है, ठीक है।
आईएमएफ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो जो आईएमएफ है इसके अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन आईएमएफ, ठीक है, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन, और इसकी पहली महिला अध्यक्ष उत्तराखंड की फेमस पर्वतारोही हशवंती बिष्ट बनी है। देश का पहला घास संरक्षण केंद्र कहां बना है? तो देश का पहला घास संरक्षण केंद्र ये आपके रानीखेत में बना है, इसे आपने याद करना है। राज्य का पहला इंटरनेट एक्सचेंज किस जनपद में स्थापित किया गया है? तो इंटरनेट एक्सचेंज राज्य का पहला और ये आपके देहरादून में बनाया गया है। किस स्थान पर अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स का सैटेलाइट सेंटर, ऊपर हमने बात करी थी, किच्छा में खोला जाएगा, ठीक है। कुमाऊं के पहले बाल मित्र थाने की स्थापना कहां की गई है? तो देखिए कुमाऊं में बाल मित्र थाना खोला गया और ये कुमाऊं का पहला है, उत्तराखंड का दूसरा है। 2021 का ये करंट अफेयर है। तो कुमाऊं का पहला हल्द्वानी में खोला गया, गढ़वाल का पहला देहरादून में खोला गया और देहरादून वाला राज्य का भी पहला था, ठीक है। जो देहरादून में खुला ये 22 जनवरी 2021 को, हल्द्वानी में खुला 29 अक्टूबर 2021 को, ठीक है। राज्य का दूसरा मानसिक रोग संस्थान किस स्थान पर बनाया जाएगा? तो राज्य का दूसरा जो आपका मानसिक रोग संस्थान है यह बनाया जाएगा रुद्रपुर में। यह कुमाऊं का पहला होगा और राज्य का दूसरा होगा। राज्य का पहला वाला जो मानसिक रोग संस्थान है सेलाकुई देहरादून में स्थापित है, ठीक है। देश का पहला एरोमेटिक गार्डन का शुभारंभ किस स्थान पर किया गया है? तो देश का पहला एरोमेटिक गार्डन इसका शुभारंभ किया गया है लाल कुआं नैनीताल में, ठीक है। टनकपुर बागेश्वर रेल परियोजना कितने किलोमीटर की है? तो टनकपुर रेल परियोजना जो है, टनकपुर बागेश्वर रेल परियोजना, इसके सर्वेक्षण के लिए केंद्र सरकार ने बजट पास किया था पिछले साल 2021 में और इसकी लंबाई एक सौ चौवन दशमलव अट्ठावन किलोमीटर है। राज्य के पहले डिजिटल आंगनबाड़ी केंद्र की स्थापना कहां की गई है? तो पहला डिजिटल आंगनबाड़ी केंद्र देहरादून में स्थापित है। राज्य के पहले पॉम गार्डन का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? तो राज्य का पहला पाम गार्डन यह हल्द्वानी में बनेगा, सितंबर 21 में उद्घाटन हुआ था। उत्तराखंड में आपसे दो दो तीन तीन साल वाले करंट अफेयर भी पूछे जाते हैं। आपको याद होगा 2021 के पेपर में 2018 का एक समिट हुआ था, इन्वेस्टर समिट, उसकी डेट आपसे पूछी गई थी। तो ये करंट अफेयर आपके लिए सारा एक साथ रिवाइज हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर आपने करंट अफेयर ज्यादा नहीं पढ़े हैं तो आप विंसर की वो जो हमारी सीरीज है उसको फॉलो कर सकते हैं। एक ही सिंगल वीडियो है करंट अफेयर का 2022 का आपका कवर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश का पहला फर्न संरक्षण क्षेत्र का शुभारंभ कहां किया गया था? तो देश का पहला फर्न संरक्षण केंद्र जो है आपका रानीखेत में बनाया गया है, अल्मोड़ा के अंदर। भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क को किस जनपद में स्थापित किया गया है? तो यह है चमोली जनपद में, ठीक है।
मोबाइल ई कोर्ट शुरू करने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? तो मोबाइल ई कोर्ट शुरू करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य बना था, ठीक है। 15 अगस्त 2021 को उस समय जो मुख्य न्यायाधीश थे उत्तराखंड हाई कोर्ट के आर एस चौहान, उन्होंने इसकी शुरुआत करी थी, ठीक है। वर्तमान में उत्तराखंड हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो विपिन सांघी हैं, इनका नाम भी आपने याद करना है। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इस योजना की शुरुआत 2 अगस्त 2021 को की गई। उत्तर भारत के पहले ऑर्किड संरक्षण केंद्र को किस जनपद में स्थापित किया गया? तो उत्तर भारत का पहला ऑर्किड संरक्षण केंद्र इसे चमोली में स्थापित किया गया। जीडीपी की तरह जीईपी का भी आकलन करने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? तो जीडीपी की तरह जो ग्रॉस ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसकी ही तरह जीईपी यानी सकल पर्यावरण उत्पाद, ठीक है, ग्रॉस एनवायरनमेंट प्रोडक्ट, इसका आकलन भी करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य है। देश के पहले वन हीलिंग स्टेशन का उद्घाटन किस जनपद में किया गया? तो देश का पहला वन हीलिंग स्टेशन ये अल्मोड़ा में बनाया गया है, ठीक है, रानीखेत में बना है मार्च 2021 में। राज्य का पहला रेडॉन जियो स्टेशन किस जनपद में स्थापित किया गया? ये किया गया है देहरादून में, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। राज्य के पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन को किस जनपद में स्थापित किया गया है? तो राज्य का पहला डिजिटल रेडियो स्टेशन यह आपके देहरादून में बनाया गया है, ठीक है, इसका नाम रखा गया है ओहो रेडियो उत्तराखंड, ठीक है। आयुष्मान भारत योजना उत्तराखंड में कब शुरू की गई? तो आयुष्मान उत्तराखंड योजना इसकी शुरुआत होती है 23 सितंबर 2018 को। राज्य का पहला वाहन फिटनेस सेंटर कहां खोला गया? तो राज्य का पहला वाहन फिटनेस सेंटर आपके कल्याणपुर रुद्रपुर में खोला गया है। राज्य का पहला थैलस गार्डन कहां स्थापित किया गया? तो राज्य का पहला थैलस गार्डन मुंशियारी पिथौरागढ़ में खोला गया। देश का बाईसवां विधि विश्वविद्यालय कहां स्थापित किया गया? तो देश का बाईसवां विधि विश्वविद्यालय रानी पोखरी देहरादून में खोला गया। राज्य का पहला सिटी फॉरेस्ट इसका लोकार्पण कहां किया गया? तो झांझरा वन रेंज में किया गया, देहरादून में ये स्थित है। राज्य का पहला डॉपलर रडार कहां स्थापित किया गया? अब दूसरा डॉपलर रडार भी स्थापित किया जा चुका है। ये पहला था मुक्तेश्वर नैनीताल में इसे स्थापित किया गया था। दूसरा वाला सुरकंडा टिहरी में स्थापित किया जा चुका है। तीसरा आपके पौड़ी में लैंसडाउन में स्थापित किया जाएगा। लवाली झील का शिलान्यास किस जनपद में किया गया? क्वेश्चन बनेगा लवाली झील कहां है? आप बताएंगे पौड़ी गढ़वाल। जैविक कृषि एक्ट बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो जैविक राज्य पहला कौन है? सिक्किम। लेकिन एक्ट बनाने वाला कौन है? उत्तराखंड। देश का पहला काई शोध संरक्षण केंद्र कहां है? आपके खुरपरताल नैनीताल में खुला है, ठीक है।
राज्य का पहला ईएसआईसी राज्य कर्मचारी बीमा निगम अस्पताल किस स्थान पर खोला गया है? तो राज्य का पहला ईएसआईसी जो अस्पताल है रुद्रपुर में खोला गया है। राज्य की पहली मेडिकल सिटी किस जनपद में बनेगी? तो राज्य की पहली मेडिकल सिटी है ये आपके देहरादून में बनाई जाएगी। प्लास्टिक से डीजल बनाने का देश का पहला संयंत्र, अभी हमने ऊपर बात करी, दूसरा वाला कहां खोला गया था? नैनीताल के भीमताल में। और पहला कहां खोला गया था? देहरादून में 2019 में। ऊपर हमने इसके बारे में देखा था। स्वतंत्र पर्यावरण मंत्रालय का गठन कब किया गया था? तो स्वतंत्र पर्यावरण मंत्रालय इसका गठन 13 अगस्त 2019 को किया गया था। केदारनाथ में पहला बैंक एटीएम किसने स्थापित किया? एचडीएफसी बैंक के द्वारा स्थापित किया गया। इसे भी याद करना है, काफी इंपॉर्टेंट है। पहले हिमालयी कॉन्क्लेव का उद्घाटन या आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो पहला हिमालयन कॉन्क्लेव इसका आयोजन किया गया मसूरी में 28 जुलाई 2019 को। यह पहला हिमालय कॉन्क्लेव है, ठीक है। प्रदेश का पहला बांस बाजार किस स्थान पर बनाया जाएगा? तो बांस बाजार पहला राज्य का हल्द्वानी में बनाया जाएगा। देश के पहले स्थायी कोस्ट गार्ड भर्ती केंद्र का शिलान्यास कहां किया गया? तो देश का पहला स्थायी कोस्ट गार्ड भर्ती केंद्र देहरादून के कुआंवाला में बनाया गया है। भारत का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहां बना है? तो ये बनेगा आपके मोस्टामानू पिथौरागढ़ में। राज्य का पहला कम्युनिटी रिजर्व क्षेत्र किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है बौन गांव आपके पिथौरागढ़ का, ठीक है। राज्य का पहला तैरता सोलर पार्क पावर प्लांट कहाँ है? तो राज्य का पहला तैरता सोलर पावर प्लांट हरिपुरा जलाशय में बनाया गया है उधम सिंह नगर में। राज्य का पहला एरोमा पार्क ये कहाँ बना है? ये बनेगा आपके काशीपुर में। राज्य का दूसरा साइबर थाना कहाँ स्थापित किया गया है? तो राज्य का दूसरा साइबर थाना ये आपके रुद्रपुर में स्थापित किया गया है। इसे आपने याद करना है, ठीक है। 2021 में इसे ये साइबर थाना है उत्तराखंड का दूसरा स्थापित किया गया। पहला साइबर थाना पेपर में पूछा गया है 2015 में देहरादून में बना था, ठीक है। प्रसिद्ध लेखक मंगलेश डबराल का संबंध किस जनपद से है? तो मंगलेश डबराल का निधन हो चुका है। इनका संबंध टिहरी गढ़वाल से था। इनकी रचनाएं कई बार हम देख चुके हैं, जैसे पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं, कवि ने कहा है, मुझे दिखता एक मनुष्य, आवाज भी एक जगह, नए युग के शत्रु, ये सारे इनके प्रसिद्ध रचनाएं हैं। लेखक की रोटी, कवि का अकेलापन, इन सबको आपने याद करना है, ठीक है। गजेंद्र दत्त नैथानी जलाशय किस जनपद में स्थित है? तो गजेंद्र दत्त नैथानी जलाशय, जिसे हम सूर्यधार के नाम से भी जानते हैं, देहरादून में सूर्यधार नामक जगह पर है और इसे गजेंद्र दत्त नैथानी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। देहरादून में ये स्थित है, ठीक है।
उत्तराखंड में पहली बार इन्वेस्टर समिट का आयोजन कब किया गया? तो यही वो क्वेश्चन था और 2021 के पेपर में आपसे पूछा गया था, दिसंबर 2021 में, और डेट सहित पूछा गया था, यही इसका प्रॉपर आंसर वहां पर दिया गया था, 7 से 8 अक्टूबर 2018। ठीक है, राज्य का दूसरा फूड पार्क कहां बनाया गया है? तो देखिए इससे पहले राज्य में एक ही फूड पार्क था, पतंजलि फूड पार्क, जो कि हरिद्वार में था। अब दूसरा फूड पार्क भी बन चुका है, ये आपके काशीपुर में है, इसका नाम हिमालय फूड पार्क रखा गया है, तो इसको भी आपने याद करना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो परीक्षा वाणी 2023 की जो समसामयिकी थी उसके हमने Current Affairs को देखा, ना केवल 2022 के क्वेश्चंस को देखा बल्कि 2020-21 के जो इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, 18 के, 19 के, उनके भी क्वेश्चन हमने यहाँ पे देखे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। कई सारे क्वेश्चंस आपके ऐसे हैं जो आपसे आने वाले एग्जामों में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं उन परीक्षाओं के लिए, तो आपने अच्छे से इनको रिवाइज यहाँ पर किया होगा। कल आपका एग्जाम है, उसके लिए आप सभी को शुभकामनाएं। ज़्यादा अपने माइंड पे प्रेशर ना डालें, जो आपने पढ़ा है बस उनका रिवाइज करें, आंखें बंद करके उनका रिवाइज करते हुए चलें, जहां पर अटकते हैं वहां पर उनके बारे में एक बार नज़र करें। ज़्यादा प्रेशर ना लें, माइंड फ्रेश होकर आप अपनी परीक्षा को दें। Thank you friends, कल के लिए आप सभी को शुभकामनाएं।